सभी को नमस्कार, फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel come with nature में। सामने जो फ्लावर देख रहे हो आप, ये है maxican Petunia के। तीन तीन कलर आते हैं इसमें, एक वाइट होता है, एक ये पर्पल होता है, एक लाइट पिंक होता है। तो ये पर्पल कलर का है और ये जो फ्लावर है ये एक दिन के लिए खिलता है, लेकिन काफ़ी अच्छे मतलब खिलते हैं इसके बंच में। जैसे कि सामने देख रहे हो एक बंच सा बन जाता है फूलों का। बहुत हार्डी पौधा है और बहुत ही आसानी से ये Cutting से लग जाता है और जहाँ पे भी इसके बीज बिखरेंगे वहाँ पे इसके प्लांट उगाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये बीज से उग जाता है और बहुत ही आसानी से Cutting से लग जाता है। बात करें इस पे, जैसे आज का जो मेरा टॉपिक है वो इस पे फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो उसके लिए क्या करें। देखिए,
कुछ दिन पहले जो प्लांट था इसकी कंडीशन ऐसी थी, यानी इस पर फ्लावरिंग एक या दो फ्लावरिंग हो रही थी और बहुत कम फ्लावरिंग थी और ना ही बड्स आई हुई थी। और उसके बाद मैंने क्या किया कि जिससे इसकी फ्लावरिंग इतनी अच्छी होने लगी है। देखिए, ये पौधा गर्मियों का पौधा है और इसमें गर्मियों में ही फ्लावरिंग नहीं होएगी तो फिर इसको रखने का क्या फ़ायदा। तो मैंने इसमें क्या किया कि जैसे एक तो ये जो मेरा जिस प्लांट में लगा हुआ है ना वो प्लास्टिक का pot है, लेकिन काफ़ी बड़ा pot है और प्लांट भी इसमें बहुत सारे हैं क्योंकि मेरा लास्ट ईयर से इसी pot में लगा हुआ है। और इसमें जैसे मैंने ऊपर से जो एक तो इसकी जो सोयल है ना वो बिल्कुल वेल सोयल ले रखी है और जो इसकी जो मतलब इतनी या लगा लो जितना बड़ा ये प्लांट है ना उससे आधा जब ये प्लांट था ना तब मैंने इसके ऊपर से कटाई कर दी थी। और फिर उसके बाद इसमें क्या है कि मैंने ऐड की गोबर खाद और उसके बाद इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। तो जब भी आपके प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं हो तो उसे प्रॉपर खाद दे। हाँ, बारिशों के टाइम में खाद कम दे सकते हो आप। दूसरा, इस पर डेली फ्लावरिंग लाने के लिए क्या करें कि जैसे एक फूल एक दिन के लिए ही खिलता है, बल्कि शाम तक ही झड़ जाता है, तो उस दिन क्या होता है कि ये इस तरह से इसका जो फ्लावरिंग खिल के और ये बीज में कन्वर्ट होने का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, यानी सीड पॉड बनना शुरू हो जाता है। तो उसे हमें पिंच करना है, यानी उसे हमें इस प्लांट से हटा देना है। ये देखो, ये सीड पॉड है और इसे हटाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसे नहीं हटाएंगे तो बहुत सारे सीड्स बनने शुरू हो जाएंगे और प्लांट की जो एनर्जी है वो और फोर और जो फूल खिलेंगे ना उसमें ना लग के और बीज बनाने में लग जाएगी। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है हमें। ये जो सीड पॉड है इसका, और बहुत जल्दी इसमें सीड बन जाते हैं। जैसे ये जो फली होती है ये सूख जाएगी और जब ब्लैक कलर के सीड बनेंगे और उन्हीं छोटे छोटे सीड होते हैं उन्हीं से नेक्स्ट ईयर आप, या फिर ये मतलब पूरे साल रहता है वैसे तो ये प्लांट, लेकिन इसमें अच्छी फ्लावरिंग जो हैवी वाली फ्लावरिंग होती है ना वो गर्मियों में होती है। अभी जो सीड है ना वो कच्चा है तो एक दो रह जाते हैं, मैं डेली निकाल देती हूँ क्योंकि इस पर डेली बहुत सारी फ्लावरिंग हो जाती है। और जैसे आज जो फ्लावर खिले हुए हैं इनको मैं ये शाम तक ही झड़ जाएँगे तो मैं शाम को ही हटा दूँगी, नहीं तो सुबह तो मैं ज़रूर हटा देती हूँ। तो उससे क्या होता है कि डेली इसमें बहुत सारी मतलब फ्लावरिंग हो जाती है। तो ये देखो, ये दो दिन, एक या दो दिन पहले का है, कोई एक दो इधर उधर रह जाते हैं तो उनमें सीड बनना शुरू हो जाता है। तो आपने इसमें ऐड क्या करना है, ए, सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि जो पहले वाला जो फूल खिल चुका है उसके सीड पोड को हटाना है। दूसरा जो है वो क्या करना है कि इसमें ऐड करनी है हमें गोबर की खाद, या फिर आप वर्मी कंपोस्ट या पत्तों की खाद भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इसमें कुछ तो गोबर की खाद यूज़ की है, कुछ एक एक या दो बार मैंने इसमें पत्तों की खाद भी यूज़ की है। तो उससे भी इसका जो आ, मतलब जो फर्टिलाइज़र जो दिया है उससे इसमें काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ा है और इस पर डेली ही इतनी फ्लावरिंग होती है जितनी आज हो रही है। और मैं डेली इसमें मतलब इसमें डेली वाटरिंग नहीं करनी होती है आपने। आ, इसके पत्ते जब मुरझा जाते हैं ना तो भी इसमें वाटरिंग करनी है। तो पंद्रह से बीस दिन में आप इस तरह से खाद दे सकते हो एक या दो मुट्ठी के आसपास। क्योंकि मेरा जो प्लांट है ना ये बिल्कुल मतलब इसमें जो pot है ये बिल्कुल प्लांट से भरा हुआ है, तो इसमें इतना स्पेस तो है नहीं कि मैं इसकी गुड़ाई करूँ और फिर साइडों में से गोबर खाद डाल लूँ या फिर कोई भी खाद यूज़ कर रहे हो उसको डालूँ, क्योंकि pot जो है वो भरा हुआ है बिल्कुल। तो उसके लिए मैं यही चीज़ यूज़ करती हूँ कि मैं ऊपर से डाल देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे प्लांट होते हैं ना, जैसे एक टर्टल वाइन होती है उसमें भी हम इसी तरह से खाद डालते हैं, या तो ऊपर से डालेंगे या लिक्विड करके डालेंगे। और भी कई पौधे होते हैं जिनको इसी तरह से खाद दी जाती है, क्योंकि हालांकि ये ऐसा नहीं है, इसमें जैसे बहुत सारे प्लांट है ना उस वजह से मैं ऐसे ही देती हूँ। बाकी आप इसे और भी जैसे और प्लांटों में देते हैं ना, साइडों में से थोड़ी गुड़ाई करके और फिर उसके बाद खाद ऐड करके ऊपर से फिर मिट्टी डालें। लेकिन ये जो प्लांट है ये काफ़ी हैवी मतलब लुक ले चुका है और अब हो चुकी है शाम। तो शाम के टाइम देखो मैंने जो कुछ बर्ड्स थी वो हटा दी हैं और कुछ रह रही है उनको मैं हटा दूंगी। और ये नेक्स्ट डे के लिए खिलने के लिए तैयार है देखो, और बर्ड्स आई हुई है, ये कल खिलेंगी। तो अगर आपके भी प्लांट पे फूल नहीं आ रहे तो ये दो चीज़ें ज़रूर करें। एक तो पहले तो फूल आएंगे उसके लिए आपने फर्टिलाइज़र डालना है, या तो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र में डाल सकते हो। लिक्विड फर्टिलाइज़र में कौन सा आप गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट या पत्तों की खाद जो भी आप यूज़ कर रहे हो वो आप पानी में डाल के और उसे एक हफ्ते के लिए रख दे और फिर उस लिक्विड वो जो बन जाए अच्छे से एक हफ्ते बाद उसको प्लांट में दे सकते हो। दूसरा मैंने जो जैसे देती हूँ मैं सीधा दे देती हूँ, इसमें आप चाय की पत्ती भी डाल सकते हो, उससे भी काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। और ये दो चीज़ यूज़ करें जब आपके फ्लावर आने शुरू हो जाएं और एक दिन के लिए जब वो फूल खिलता है तो नेक्स्ट डे उसको हटा दें, तो इससे आपके प्लांट पे जो फ्लावरिंग है वो संख्या, फ्लावरिंग की संख्या काफ़ी हो जाएगी। क्योंकि अगर आप मेरे प्लांट को ध्यान से देखोगे तो इसमें बहुत सारी फ्लावरिंग पहले भी खिल चुकी है, जो बर्ड्स आई हुई है ना उनसे पता लग जाता है, या प्लांट का ऊपर का जो मतलब एक ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इससे बर्ड्स निकली हुई है, यानी।
पहले भी निकल चुकी है, उससे हिसाब से आप देख सकते हो कि बहुत सारी पहले भी निकल चुकी है इसमें फूल। तो इससे अंदाज़ा लग जाता है।
और एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसे ना फुल सनलाइट में रखें, साल में एक बार रिपोर्ट कर दें और काफ़ी अच्छा चलेगा ये पौधा। और Cutting से भी अच्छे से तैयार हो जाता है, बीज से भी, और साथ में ना इसके जो जैसे बड़े प्लांट हो जाते हैं तो नीचे से बेबी प्लांट भी निकलते रहते हैं, तो उस तरह से भी तैयार होता है ये प्लांट। फ्लावरिंग के लिए जैसे मैंने बता ही दिया है, और ये आपने डेली ये निकाल ही देने हैं, तो इस तरह से आप इस प्लांट को लगाइए। और इस पर फ्लावरिंग नहीं हो रही तो इसे आप इस तरह से केयर कीजिए और फुल सनलाइट में रखें इसे, अच्छी फ्लावरिंग होएगी। Thank you.